तो आप सबको जोहार। और जैसा कि आप देख सकते हो ये है Cuet PG का ऑफिशियल वेबसाइट। तो इस पर अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो ये हमने क्लिक किया और हम लोग यहाँ पर आ गए। तो आज हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Cuet PG का जो previous year का जो Cut Off था वो कितना रहा था, यानी कि 2022 का, और इस साल जो Cut Off है वो कितना जा सकता है, जो expectations है Cut Off को लेकर वो क्या यहाँ पर निकल कर आ रही हैं, वो भी पूरे ऑल ओवर इंडिया में, उसको लेकर हम लोग चर्चा करेंगे ताकि आपको भी समझ में आए या फिर आपके लिए भी एक राहत की सांस हो जाए कि भाई मेरे कितने मार्क्स बन रहे हैं और उस बेसिस पे मुझे कौन सा कॉलेज मिल सकता है या फिर मेरा जो सिलेक्शन है वो होगा या फिर नहीं, इसकी कितनी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है या फिर नहीं है, इसको लेकर यहाँ पर हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि following are the category wise Cuet PG cut off marks, वो भी ट्वेंटी ट्वेंटी टू का। तो यहाँ पर अगर मैं जनरल की बात करूँ तो पिछले साल जनरल का जो Cut Off रहा था वो था 230 से लेकर 240 के बीच में। वहीं पर अगर मैं बात करूँ ईडब्ल्यूएस की तो उसका Cut Off यहाँ पर निकल कर आया था 220 से लेकर 230 के बीच में। वहीं पर अगर मैं बात करूँ ओबीसी का तो यहाँ पर जो Cut Off हमें देखने को मिला था वो देखने को मिला था 220 से लेकर 230 के बीच में। वहीं पर अगर मैं बात करूँ एससी की तो यहाँ पर जो Cut Off निकल कर आया था वो निकल कर आया था 200 से लेकर 210 के बीच में। वहीं पर अगर मैं बात करूँ एसटी की तो यहाँ पर जो Cut Off निकला था पिछले साल का वो निकल कर आया था 200 से लेकर 210 और इसके अलावा पीडब्ल्यूडी का यहाँ पर Cut Off निकल कर आया था 185 से लेकर एक सौ पंचानवे। तो ये आप देख सकते हो इस तरीके से ये डिटेल सामने निकल कर आई थी। पिछले साल का जो Cut Off है वो इस तरीके से, इस तरीके से जो Cut Off है वो हमें देखने को मिला था, जहां पर जनरल में 230 से लेकर 240, ईडब्ल्यूएस में 220 से लेकर 230, ओबीसी में 220 से लेकर 230 और वहीं पर अगर मैं बात करूँ एसटी की 200 से लेकर 210 के बीच में रहा और वहीं एसटी का 200 से लेकर 210। अब यहाँ पर इस साल की क्या expectations हैं Cut Off को लेकर, चलिए उसको भी हम लोग जान लेते हैं। तो इस साल के भी अगर Cut Off की हम लोग बात करें तो ऐसा मतलब माना जा रहा है कि इस साल भी Cut Off सेम ही रहेगा previous year की तरह, यहाँ पर भी कुछ खास आपको बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। तो हो सकता है, हालांकि इस बार जो काफ़ी सारे कॉलेजेस हैं वो सीयूईटी के अंडर में आ गए हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स भी इस बार बढ़े हैं, पर उतना कुछ ज़्यादा हेर फेर हमें देखने को नहीं मिलेगा जैसा कि शायद यूजी में देखने को मिल जाए। तो अगर हम जनरल की बात करें तो यहाँ पर भी जो Cut Off रहेगा वो 230 से 240 के बीच में रहने का अनुमान है। वहीं पर ईडब्ल्यूएस में Cut Off वही 220 से लेकर 230 में। ओबीसी की अगर हम बात करें तो 220 से लेकर 230 और वहीं पर अगर हम बात करें एसटी की तो 200 से लेकर 210 तक ही रहने की उम्मीद है और एसटी का 200 से लेकर 210 और पीडब्ल्यूडी का एक सौ पचासी से लेकर एक सौ पंचानवे।
तो मतलब सेम ही रहने वाला है, ज़्यादा कुछ खास हमें यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिलेगा नहीं। मतलब उम्मीद ऐसी की जा रही है कि इस साल का जो भी, इस साल का जो Cut Off निकल कर आने वाला है वो बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं होगा कि बहुत बड़ा डिफरेंस हमें देखने को मिल गया। वही फाइव परसेंट टेन परसेंट का थोड़ा सा ऊपर नीचे कुछ हो सकता है। मतलब मार्क्स के अगर बेसिस पे मैं बात करूँ तो वही दस नंबर पंद्रह नंबर शायद इधर उधर कुछ हो जाए। मतलब पॉसिबिलिटी तो है पाँच से दस नंबर कुछ इधर उधर होंगे, उससे ज़्यादा कुछ हेर फेर यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। तो ऐसी उम्मीद है 2023 के C U T P G cut off को लेकर। जोहार।